सब्सक्राइब करें लर्ण टेक्निकल साइन्स को और प्रेस करें बेल आइकन वो लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए हलो दूस्त आपने हर चीज की परचाई देखी होगे पर एक चीज की परचाई नहीं देखी हो है आग आग के परचाई कभी नहीं दिखा दिए थी तो क्या है इसके विचे करन वो आपकों में इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो चला ह चलेए आप किसी वज़ये बताते हैं जलती रोसिन के पीछे खड़ा होने पर हमें अपनी परचाई दिखाई दिखाई देती है यहां तक हर वस्तु की चाया दिखाई पड़ती है सिवाई आग गे आप माचेस की तीली को ही ले लें उसकी भी अपनी परचाय होती है पर अगर हमें उसे जलाते हैं तो निकलने वाली आग की परचाय नहीं दिखती आप चाये तो इसे आजमा कर देख सकते हैं आप माचेस जलाते हैं तो उस वक्त उसके चिंगारे की छोटी सी परचाय तो दिखाई पड़ती है लेकिन वही जलने के बाद उसकी आगी की परचाय नहीं दिखाई देती तो आप इसको आप घर पे आजमा कर जरूर देखें एक तेले जलाएं और तेले जलाने के बाद उसको परचाय देखें सिर्फ तेले की परचाय दिखाई देखी उसके उपर जो लो है उसकी नहीं दिखाई देगी आप मुहम्बत्य को जलाने के बाद उसे किसी दूसरी रोसनी में लेकर आए और वहाँ उसके परचाई देखने के कोसिस करेंगे तो ऐसे में आपको मुहम्बत्य के परचाई तो दिखेगे पर वही उसके लोग की परचाई नहीं दिखेगे कि यह मैं आपको बताने की कोसिस कर रहा हूं कि लोग की परचाई नहीं दिखाई देती सिर्फ तो चलिए जानते हैं इसके वज़ा क्या है तरसल इसके पिछे विज्ञान का कहना है कि माचस्की या मुहमत्ती की आग श्यम की एक रोशनी है ऐसे में अगर उसे दूसरी रोश रोशनी की परचाई देखना ही चाहते हो तो इसके लिए आपको उस रोशनी को उससे भी तेज रोशनी के नीचे ले जाना होगा और चूंकि सूर्य की रोशनी से अधिक तेज तो कुछ भी नहीं होता ऐसे में आप जलते हुई महमत्ती को रोशनी की सूर्य की रोशनी में दिखेंगे तो दिवार या या फिर किसी जमी पर उसकी चलते हुई लोग की परशाई देखने को मिल सकती है वाकी कहीं नहीं देखने को मिलेगी तो आपको कारण समझ में आ गया होगा सब्सक्राइब करें लट टेकनिकल सैंस को और प्रेस करें बेल आइकन वो लटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए